बूर्णिंग स्टुदेंट्स आवर्यू आपको बढ़ा दी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपकी मैलीटी होती है आपकी यह सारी दॉप्तिली फिस्टी अवर्यडिया आपको ब्रॉपर्टी पहले है पहली प्रॉपर्टी अपनी प्रॉपर्टी आईगी इस रीचिन विफ ऑक्षीजन जब मैटल और नौन मैटल की रियक्शन ऑक्सीजन के साथ होती है तो क्या होता है तो जब भी ऑक्सीजन के साथ मैटल रियक्ट करता है तो वह मैटल के ऑक्साइड बनते हैं और नौन मैटल के ऑक्साइड बनते हैं जो मैटल के ऑक्साइड होते हैं आपने जैसे प्रीवियस क्ला जो है तो कैसे सब्सक्राइब करते हैं और में मैटल येक्षन ने अकरता है कश चुछ सब्सक्राइब करते हैं कि लुघ करते हैं टिक है reaction with acid reaction with acid में भी आपका metal acid के साथ कैसे रियक्ट करता है non metal करता है या नहीं करता है इसके बारे में पढ़ेंगे पढ़ेंगे displacement reaction की कैसे metal एक metal डूसरे metal को displace कर देता है जो जादा reactive matter होता है वो दूसरे matter को कैसे react करता है अब यह आपको इस सारी चीज़े बहुत complicated लग रही होगी तो don't worry आप उसके बारी में परिशान मत होए हम एक-एक topic को ले करके चलेंगे और उससे मैं आपको सारा समझाओंगे तो reaction with oxygen से start करेंगे इसको आप थोड़ा brief में आपने book में पढ़ लीजेगा chemical properties का जो पहला point है reaction में तो oxygen इसको पढ़ लीजेगा उसके बाद मैं आपको video जो बनाऊंगी बेजूंगी उसमें आप पूरा आपको explain करूंगी और फिर live class में we will also discuss ठीक है तो इस सारी properties के बारे में पढ़ेंगे पहले physical properties आप सारा revise कर लीजे और कोई घबराने के बाती है reactions का practice करेंगे तो यह आजाएगा okay तो ठीक है बीटा फिर next class में start करते okay thank you